समय में जब समय आएगा तो हम पूरे बिहार में कहीं से भी एक सीट भूमिहार समाज को हम लोकसभा लड़ाएँगे। अगर हमें दो ही सीट पे भी गठबंधन होगा तो उसमें से एक सीट उनको लड़ाएँगे। धन्यवाद दिया कि उन्होंने कहा कि आप हमारे लोगों को आपने टिकट दिया, इसके लिए हमें धन्यवाद दिया, बधाई दी है। तो निश्चित तौर पे वो लोग आएँगे। यहाँ पे मत इस तरीके से परेशान है कि एक निषाद मल्ला का बेटा कैसे पटना में एक बंगला में है, उससे बाहर निकले, जबकि वहाँ पे हम रेंट भर रहे हैं।
चंदन कुमार गोरे, आप देख रहे हैं The Forward Times. Bihar में एक चर्चा जोड़ों पे है, बोचहा खत्म हुआ दही चूड़ा का और कुढ़नी उपचुनाव में आकर के टिक गया मछली और भात का। तो यहाँ पे हमारे साथ पूर्व मंत्री मुकेश सहनी जी भी हैं और इनसे जानने का प्रयास करेंगे, क्योंकि इतना बड़ा रोड शो सफल होने के बाद विश्राम का समय है और मछली भात का भोज भी हुआ है। कैसा लग रहा है सर?
निश्चित तौर पर बहुत खुशी प्राप्त हो रहा है कि हमने अच्छा एक युवा के ऊपर हमने भरोसा जताया और एक अच्छा हमारा उम्मीदवार है नीलाभ जी, और हमने पार्टी के सभी पदाधिकारी सुबह से ही ग्यारह बजे से रोड शो किए और अभी शाम छः बज रहे हैं। मजबूती से पूरे 45 किलोमीटर का रोड शो होना मतलब एक अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है और उसको हम लोगों ने पूरा किया है। और आपने देखा कि किस तरीके से हुजूम युवा का उभरा है। ये जितने भी युवा है, ये हमारा सिर्फ वोटर नहीं, एक मजबूत कार्यकर्ता है और पार्टी के लिए निश्चित तौर पे हम लोग निश्चित है कि वहाँ पे हमारा चुनाव जीत होगा और कोई कहीं पे किंतु परंतु कोई लाइन में नहीं है। और आपने देखा कि यहाँ पे हम लोगों ने जनता से गठबंधन किया है, एक तरफ सात पार्टी है, एक तरफ तीन पार्टी है, लेकिन कहीं पे किसी का कोई हवा नहीं है। मजबूती से यहाँ पे एक युवा आए हैं और जनता को लग रहा है कि नहीं, एक बार हमें युवा को मौका देना चाहिए और युवा जो होता है वो हमेशा कोई ना कोई चीज़ को बेहतर बदलाव करते हैं। इससे पुराने जो भी प्रत्याशी हैं मैदान में, चाहे जेडीयू हो या बीजेपी से, उनको जनता ने देख चुका है जी को। तो निश्चित तौर पे यहाँ पे माछ भात का जो समीकरण है वो मजबूती से चलेगा। ऐसे तो हर जाति धर्म के लोगों के बीच में हम लोग जा रहे हैं, लेकिन एक कोर वोट है।
सर, ये पंद्रह दिन से जो आप मछली भात का समीकरण में कैसा लग रहा है?
ये बहुत ही अच्छा है ना। देखिए, हम हमारे पास तो जनता ही है, उन्हीं से हमारा गठबंधन हुआ है। अभी आपने देखा कि बोचहा में हमारे पास तीस हजार वोट का अपना ताकत है, यहाँ पे हमारे पास पैंतीस अड़तीस हजार वोट का अपना ताकत है और हमें एक जाति का वोट से हम तो चुनाव नहीं जीत सकते, इसलिए हमने यहाँ पे देखा कि अपर कास्ट को हम यहाँ से टिकट देंगे भूमिहार समाज से, उनका भी अपना अच्छा खासा वोट संख्या है, पैंसठ हजार का संख्या है। अगर वो साथ दे देते हैं, उनके लोग उनको मदद कर देते हैं, तो निश्चित तौर पर हम चुनाव जीतेंगे। और क्यों ना जीते। अभी इससे पहले आपने देखा कि बोचहा में कि खास करके अपर कास्ट के समाज के लोगों ने पासवान को वोट दे दिया, लेकिन बीजेपी को वोट नहीं दिया, और जिसके कारण बीजेपी का सैंतीस हजार वोट से हार हुआ। तो यहाँ पे तो उसी समाज से, उसी वर्ग से युवा आए हैं, तो मुझे पूरा भरोसा है कि जित, जितने भी लोग हैं वो मजबूती से युवा पे भरोसा करेंगे और यहाँ पे हम लोग चुनाव जीत के जाएंगे। और जो आज आपने देखा रोड शो, इसी तरीके से रोज लगातार ग्यारह दिन अभी समय है, तीन तारीख तक हम प्रचार करेंगे। तीन तारीख तक लगातार इसी तरीके से जोश जुनून के साथ गांव-गांव में घूमेंगे, पंचायत में घूमेंगे, हर बूथ तक हम लोग हम लोग कार्यक्रम करेंगे और मजबूती से सभी साथी यहाँ पे काम करेंगे और चुनाव जीतेंगे।
सर, भूमिहार आशुतोष कुमार खुलकर भाजपा का विरोध कर रहे हैं, जहां जहां भाजपा का कैंडिडेट है वहां जाकर के प्रचार कर रहे हैं, पता चला यहाँ भी आएंगे, क्या उनसे बात हुई है?
हाँ, उनका फोन आया था, उन्होंने धन्यवाद दिया कि उन्होंने कहा कि आप हमारे लोगों को आपने टिकट दिया, इसके लिए हमें धन्यवाद दिया, बधाई दी है। तो निश्चित तौर पे वो लोग आएंगे, यहाँ पे मदद भी करेंगे, अपने समय के अनुकूल आएंगे। और यहाँ पे आपने देखा कि एक एक चीज पर जनता कंसस है और हमारे प्रत्याशी को वोट दिलाएंगे और मजबूती से जिताएंगे।
सर, कुढ़नी उपचुनाव को लेकर के गठबंधन हुआ है मछली भात का, या कुढ़नी चुनाव के बाद भी मुजफ्फरपुर जैसे बहुत सारे ऐसे सीट हैं जहां के भूमिहार अपने आप को ठगे हुए महसूस कर रहे हैं।
देखिए, मैंने मैं निश्चित तौर पे हमने उन पे भरोसा किया है, हमने सिंबल दिया है, वोट भी देंगे और हमारे लोगों ने अपने अनुकूल खर्चा भी कर रहे हैं। आज जैसे देखिए वहाँ मछली भात का भोज हो रहा है तो सबके लिए हो रहा है, तो हमारे लोग सिंबल भी दिए हैं, वोट भी देंगे और खर्चा भी कर रहे हैं। और ये हमारे यहाँ के जो जिनको हमने सिंबल दिया उनके ऊपर है कि वो कितना मजबूती से काम करेंगे, कितना हमें वोट देंगे। हमने वादा भी किया खास करके भूमिहार समाज से, अपर कास्ट से, कि आप हमें यहाँ पे, हमने आप पे भरोसा किया, आप मजबूती से यहाँ पे हमें चुनाव जिताए। पूरे बिहार में 2024 का समय में जब समय आएगा तो हम पूरे बिहार में कहीं से भी एक सीट भूमिहार समाज को हम लोकसभा लड़ाएंगे। अगर हमें दो ही सीट पे भी गठबंधन होगा तो उसमें से एक सीट उनको लड़ाएंगे। तो ये हमने, जब हमें अगर यहाँ से अच्छा प्राप्त मिलेगा तो निश्चित तौर पे आगे भी उन पे दाव लगाएंगे, क्योंकि राजनीति में हम हैं और हमें, हमने आज उन पे भरोसा किया और वो भरोसा के अनुकूल नहीं होगा तो फिर उस पर विचार किया जाएगा। तो आज भाजपा के पास उन्होंने सब वर्षों से भरोसा कर रहे हैं, लेकिन भाजपा तो कुछ नहीं कर रहे। भाजपा किसी का नहीं, भाजपा तो सिर्फ उद्योगपति का, ना वो युवा का है, ना किसान का है, ना किसी जाति धर्म का है, सिर्फ उद्योगपति का है। उस यहाँ तक उस पार्टी का जो फाउंडर मेंबर है लाल कृष्ण आडवाणी जी, उनका भाजपा नहीं हुआ तो आपका और हमारा कैसे होगा सकता है। तो इसलिए उनको किसी भी हालत में चुनाव जीतना, सत्ता चाहिए, पावर चाहिए और हमें संघर्ष करके हमारे अपने लोगों के लिए, गरीब कल्याण, गरीब लोगों के लिए काम करना है। आज मैं चाहता तो मोदी जी जिंदाबाद करता तो शायद हमें आ, हमारी पार्टी नहीं टूटता, लेकिन हमने अपने हक अधिकार के लिए संघर्ष कर रहा, लड़ाई लड़ा, आवाज उठा रहे कि हमें हमारा अधिकार दीजिए, तो उनको बुरा लग रहा कि मेरे सामने में तुम क्यों खड़ा हो सकते हो, तो इसलिए उन्होंने हमें आवाज को बंद करने के लिए हमारी पार्टी को तोड़ा। तो खैर हम लोग कहीं से हिलने वाले टूटने वाले नहीं है, हम लोग संघर्ष करने वाले लोग हैं।
सर, मोदी जी कहते हैं कि हम दलित हितैषी हैं और दलित नेता को जैसे मुकेश सहनी जी हो गए, चाहे चिराग पासवान जी हो गए, दोनों को तोड़कर अपमानित करने का काम किए।
वही ना, दिखना चाहिए ना, खाली बोलने से नहीं होगा।
बोलने से नहीं होगा, देखना चाहिए ना। आपने देखा ना कि किस तरीके से रामविलास पासवान जी का देहांत होने के बाद किस तरीके से उनके सुपुत्र को जाल में फंसा के किस तरीके से ये किया और घर में जो रह रहा था घर से बाहर कर दिया। आज हमने देखा आपने कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष किस तरीके से परेशान है कि एक निषाद मल्ला का बेटा कैसे पटना में एक बंगला में है, उससे बाहर निकले, जबकि वहाँ पे हम रेंट भर रहे हैं, तीस गुना हम फाइन भी भर रहे हैं। हमने थोड़ा दिन का समय मांगा सरकार से, समय हमें मिला है और उसके बावजूद भी वो चाहता कि हम वहाँ से निकल जाए, तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमने लाखों निषादों के घर में, दिलों में हमने जगह बना लिया है, हमें घर की आवश्यकता नहीं है और वो नहीं कभी चाहेगा कि गरीब पिछड़ा का बेटा आगे बढ़े।
सर, बिहार के शिक्षा व्यवस्था पे क्या सोच है?
बिहार का शिक्षा व्यवस्था सही नहीं है, इस पर सरकार को काम करना चाहिए। और इससे पहले तो सत्रह साल तक भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से बिहार में सरकार है, नीतीश कुमार जी के साथ सरकार है। हमें लगता है कि शिक्षा और स्वास्थ्य पे सरकार को विशेष ध्यान देना चाहिए। जो हमारे दिल्ली अगर देखेंगे, दिल्ली में शिक्षा या स्वास्थ्य का जिस तरीके से मॉडल है उस तरीके से बिहार में नहीं है। इस पे हम लोगों को काम करना है और इसमें खास करके गरीब पिछड़ा ऐसे समाज के लोग ही बच्चे पढ़ नहीं लिख पाते, इलाज के बगैर मर जा रहे हैं। तो हमें हमें हमारा जो संघर्ष है इसी से जुड़ा हुआ है। आने वाले समय में जनता हम लोगों को मौका देंगे, उस जगह पे पहुंचाएंगे, तो हमारा पार्टी का मुख्य उद्देश्य होगा कि बिहार का शिक्षा और स्वास्थ्य सही करे, ताकि गरीब को, क्योंकि पैसे वाले तो अपने बच्चे को लंदन भेज के पढ़ा लेंगे, पैसे वाला अपने बच्चे को इलाज करने के लिए मुंबई बड़े बड़े हॉस्पिटल में भेज देंगे, लेकिन गरीब लोगों को सरकारी हॉस्पिटल की आवश्यकता गिरता है, गरीब के बच्चे को सरकारी स्कूल की आवश्यकता गिरता है और उनके लिए हम लोग संघर्ष कर रहे हैं और आने वाले समय में जैसे भी मौका मिलेगा इस चीज़ पर हम लोग काम करेंगे।
सर, तीस साल से कहा जाता है कि बिहार में दलितों की सरकार है, कितना विकास हुआ दलितों का?
देखिए, विकास पे अभी हम लोग डिस्कशन नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि सभी ने अपने अपने अनुकूल संघर्ष किया है। अब मुझे लगता है कि इससे बेहतर भी हो सकता था, तो हम उस पर नहीं जाएंगे, हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हम पुरानी बात को हम याद नहीं कर सकते। हमें आगे बढ़ना है। पहले का समय अलग था, सिचुएशन अलग था, उस समय में समस्या अलग था, आज का समय सिचुएशन अलग है। आज हाथ में मोबाइल पहुंच चुका है। एक समय था कि आपके किसी को एक मैसेज देने के लिए बहुत समय लगता था, तो जो उस समय में अपने अनुकूल सब लोग के काम किए, उसके ऊपर हमें हमारा कोई अधिकार नहीं कि आज उंगली उठाए। लेकिन हाँ, आज के समय में हमें अच्छा करना है और आज जो गलती हो चुका उसको सीख करना है। आज जो, जो हमें दिल्ली का मॉडल और केजरीवाल का देख रहे हैं, उस मॉडल को अपनाने की ज़रूरत है। और ऐसे जो देश में, दुनिया में जो अच्छा काम कर रहा है उसको अपनाने में हमें कोई शर्म नहीं आना चाहिए कि ये नहीं कि ये ये इनका काम किया हुआ वो हम क्यों करें। अरे भाई, काम वही है, अगर कोई चीज़ बेहतर है उसको बेहतर करने, एक्सेप्ट करने में क्या दिक्कत है। अगर मान लीजिए कहीं गड्ढा है तो पैर उठा के चलना है, ये हर किसी का काम है। अभी बोलेंगे वो आगे वाला पैर उठा के चला तो हम नहीं चलेंगे। आज देश में ऐसा हो रहा है। आज केजरीवाल जो काम करते हैं वो मोदी जी चाहेंगे कि हम नहीं करें।
या मोदी जी कुछ अच्छा काम करेंगे तो विपक्ष कुछ पॉलिटिकल पार्टी को सोच है कि हम ना करें। लेकिन मेरा यह है कि देश में जो भी दुनिया में जो अच्छा काम करेंगे उनको हम लोगों को एडॉप्ट करना चाहिए, उससे सीख मिलना चाहिए, स्टडी करके आगे बढ़ना चाहिए। आज मोदी जी क्या करते हैं, कोई प्लानिंग नहीं करते हैं। रात को मन हुआ आठ बजे टीवी में आ गए अब बोल दिए कल से नोट बंद। अरे भाई नोट बंद करने के लिए भाई आपके पास इतना बड़ा सिस्टम है, उनसे राय विचार लीजिए। आप बताइए ना नोटबंदी से क्या हुआ, कितना हमें फायदा हुआ, कितना नुकसान हुआ। देश है ना कई साल पीछे हमारा चला गया और आपने पावर आपको मिला है तो आप उसको दुरुपयोग किए हैं। आपके पास बड़े बड़े शास्त्री है, उनसे राय विचार नहीं लिए। लेकिन कहीं ना कहीं हम उस पर नहीं जाएंगे। आगे आने वाले समय में हम लोगों को मौका मिलेगा, हमारा प्रत्याशी युवा है, उनको मौका मिलेगा, वो कुछ करके दिखाएंगे। अगर ढाई साल में कुछ नहीं किए तो फिर जनता के पास है अधिकार, वो बदल देंगे। तो हमें अपने अनुकूल अच्छा काम करना है।
जैसा कि आप सुन रहे थे मंत्री जी को, और आगे भी जो संदेश होगा हम अपने चैनल के माध्यम से आपको जरूर पहुंचाएंगे। धन्यवाद।